गोलियों से घायल पुश्पा हुआ तिरुपती जेल से फरा इसी कोशिश में पुलिस ने पुश्पा पर बरसाई गोलियां पता चला है कि पुश्पा गंबे रूप से जखमी हुआ है शेशा चलम के जंगलों में पुश्पा को ढूणने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूनिट दिपलोई की है पहले इस पैसों से ज़्याद आप अपने मम्मी से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चानल को सब्सक्राइब कर ले ना पुलीस कोर लो मम्मी के प्यार के आएगे इस पैसों का कोई कीमत नहीं है भागरा पेट की पहाडियों पर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये खून से लत्पत शोर्ट पर मिले आठ गोलियों के निशान पुलीस के हाथों मुश्पा की हत्या की अफवाओं की वज़े से आप देख सकते हैं चित्तुर और तिरुपती के कई इलागों में दंगे शुरू है आठ गोलिया लगी हैं किसी भी इंसान का बचपना नामुम्किन है पुलीस की पुश्पा को मारने की एक साज इस्ती है सब पस यही देख रहे हैं कि पुश्पा पैसे किस तरह कामाता था बन तुमला महीतिय का पुश्पन उन पैसों का क्या किया मेरी बेटी का हार्ड ओप्रिशन हुआ उसका पैसा पुश्पा नहीं दिया बगहताई अब यह ठीक है बेटी के शादी पुश्पा नहीं करवाई पताए पुश्पा नहीं हमारे यह घर बन भाए अरे वो आम गरीबों को खाना खिलाता था पुश्पा नहीं हो एक महीने के बाद भी दंगे जा रही है कई इलाकों में अभी भी सेक्शन 144 लागू है कुछ लोगों का मानना है कि पुश्पा अब जिन्दा नहीं है अफवा ये भी है कि वो जैपैन, मलेशिया या चाइना में कहीं हो सकता है पुश्पा की बॉडी छुपा कर क्या पुलिस हमें गुम्रा कर रही है आखिर पुश्पा है कहां ब्रेकिंग निउस जंगलों में लगाए गए वाइल लाइफ सर्विलेंस कैमरा का वीडियो हमारे चैनल ने अभी प्राप्त किया है ये कैमरा जो शेरों को मॉनिटर करते हैं उनकी फुटेज अब आप हमारे सिटी केबल स्क्रीन पर देख सकते हूं कौन है रे ठीक से दिखाई नहीं दे रहा अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है लेकिन जब शेरी दो कदम पीछे ले तो समझो पुष्पा आया है पुष्पा का कुछ रही हुआ पुष्पा सिंदा ना ना अब रूल पुष्पा का लेकिन जब शेया है यह़ इसके लेकिन जा है अब दो